नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से smart kheti kisani चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी सोयाबीन की वैरायटी के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा किसान भाई इस वैरायटी को पसंद करते हैं। जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ जो वैरायटी का नाम है RVSM 1135। ये वैरायटी काफ़ी ज़्यादा किसान भाई पसंद कर रहे हैं। ये वैरायटी को हमने पिछले साल भी लगाई थी और इस साल भी लगाई है, जो कि मैं आपको ऑन फील्ड खेत से बता रहा हूँ। ये जो वीडियो में देख पा रहे हो आप, ये जो है वीडियो लगभग रक्षाबंधन का समय का वीडियो है, जब हमारी सोयाबीन फूल पे चल रही थी और करे बन रहे थे। ये देख सकते हो आप, कुछ इसमें इस प्रकार से फूल आते हैं, सफ़ेद कलर के फूल आते हैं और करे बन चुके हैं। इसके बाद में ये फलियाँ बनने की स्टेज में है। तो इस प्रकार से मैंने इसका अलग अलग स्टेप में दो वीडियो तीन वीडियो बनाए थे, वो मैं आपको पूरा इस वीडियो में बताऊंगा। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाए, ताकि आने वाला जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त गोविंद गुजर और आप देख रहे हो smart kheti kisani चैनल। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, आप देख सकते हो कितना अच्छा प्लॉट लगा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा हमारी सोयाबीन की वैरायटी ने हाइट ली है। ये देखिए, इसमें ऊपर तक फूल आते हैं और इसका जो पत्ता होता है वो गोल अंडाकार त्रिकोणा हल्का सा पत्ता होता है, जो कि आप वीडियो में देख रहे हो। इस प्रकार से ये वैरायटी आती है। अगर मैं पिछले साल की बात करूँ तो पिछले साल जो हमें उत्पादन मिला था वो प्रति एकड़ 9 से 10 क्विंटल मिला था, जो कि अच्छा उत्पादन रहता है सोयाबीन के लिए। ये देखिए, इसका जो तना होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत रहता है और प्रचुर मात्रा में इसकी शाखाएँ होती है। अगर हम इसके जो रवे करे की बात करें तो इसमें कोई समस्या नहीं है, काफ़ी अच्छे रवे आए थे उस समय पर। ये लगभग जो हमारी वीडियो है उसे मैंने बनाया था रक्षाबंधन के समय पर। उसके बाद मैंने अगला वीडियो बनाया था पोट जब हमारी फलियां सेट हो गई थी तब, तो वो भी आगे मैं बताऊंगा। ये जो आप इसकी हाइट देख सकते हो, लगभग कमर के बराबर इसकी हाइट है, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाइट है, घुटने से ऊपर और कमर के पास इसकी हाइट रहती है, और जो कि अच्छी है हमारे लिए हार्वेस्टर से कटिंग करने के लिए। अब अगर मैं इसके फूल की बात करूँ तो इसमें लगभग नीचे से फूल ऊपर तक आते हैं, जो कि आप वीडियो में देख रहे हो। ये देखिए, ऊपर से नीचे तक बिल्कुल टॉप तक इसमें फूल आते हैं। और इसमें एक और चीज़ रहती है कि ये अलग अलग स्टेज पे चलती है, मतलब उसमें करे भी बन चुके हैं और अभी तक कुछ स्थिति में फूल पर भी है वो, मतलब दोनों कंडीशन में रहती है। लगभग ये होता है कि यदि आपके फूल ड्रॉप हुए हैं तो वो वापस से रिकवर होकर भी आते हैं, मतलब कि कुछ स्टेज में आपको करे दिखेंगे, कुछ पोट बनने की स्टेज में चले जाएगी और अभी तक फूल भी आ रहे हैं। मैं आपको आगे और वीडियो में दिखाऊंगा। और इसका तना इतना मजबूत रहता है, नीचे से इसकी जो जड़ें रहती है बहुत मजबूत रहती है, क्योंकि ये अधिक फैलाव वाला पौधा होता है, जो कि आप वीडियो में देख रहे हो कुछ इस प्रकार से। अगर हम इसकी बिजाई की बात करें तो इसे हमें 14 इंची पर बिजाई की है। आप ऊपर से देखेंगे तो इसके पूरे पार्टलेट ढक चुके हैं, मतलब कोई भी स्पेस नहीं दिख रही है और काफ़ी अच्छी वैरायटी है ये, जितनी तारीफ करो उतनी कम है इस वैरायटी की। और अगर हम इसके सीट रेट की बात करें कि हमने इसका सीट कितना लिया है, मतलब इसका बिजाई कितने किलो की है, तो प्रति एकड़ हमने इसकी 35 किलो बिजाई की है। और इस वैरायटी की बात करें तो इसे जे एस 335 से निकाली गई ये वैरायटी है। और अगर इस वैरायटी के दिन अवधि की बात करें कि ये कितने दिन में पककर तैयार हो जाती है, तो ये लगभग 100 से 105 दिन में ये वैरायटी पककर आसानी से तैयार हो जाती है। लेकिन किसान भाइयों, अगर हम इस बात बात करें इस साल की, तो इस साल क्या हुआ कि अधिक बारिश होने के कारण इसकी जो दिन अवधि है, मतलब इसका जो क्लाइमेट है वो थोड़ा सा गड़बड़ा गया है। मतलब अब इसकी जो पकने की अवधि है वो थोड़ी लेट हो सकती है, क्योंकि मेरे को जहाँ तक ऐसा लग रहा है। अब आगे हम बात करें इस वैरायटी के बारे में कि जो हमारे पोट जब सेट होते हैं, मतलब जितने फूल हैं वो सारे फल में कन्वर्ट हुए या नहीं हुए, क्योंकि मैंने आपको दिखाया कि हमारे जो है उसमें कितने रवे आए हुए हैं वैरायटी में कितने। तो उसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ तो ये आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से जो वैरायटी है उसमें फल आया हुआ है, जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूं। तो ये इस प्रकार से आप देख सकते हैं वीडियो में, जो कि मैं आपको सोयाबीन की फसल में फल दिखा रहा हूं। कुछ इस प्रकार से हमारी जो है RVSM 1135 में फल आया हुआ है और काफ़ी अच्छा फल आया हुआ है। अधिकतर आप देखेंगे तो तीन दाने की फलियाँ आपको ज़्यादातर दिखेगी पौधों में, और पौधों में नीचे से फल लगता है और ऊपर तक पूरा फल लगता हुआ आता है। और आप वीडियो में देख सकते हो कि इस वैरायटी में अभी तक कोई समस्या नहीं आई है। हाँ, कुछ हद तक इल्लियों का प्रकोप रहा था, तो क्यों? क्योंकि अधिक बारिश होने के कारण स्प्रे नहीं हो पाए थे। और मैं आगे आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में बताऊंगा कि हमने इस फसल में कौन-कौन से स्प्रे किए हैं, कौन सी फंगीसाइड डाली है और कब डाली है। और किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हमने बात करी है RVSM 1135 soybean की वैरायटी के बारे में, जो कि मैंने आपको पूरा बताया है किस प्रकार से हमारी वैरायटी लगी हुई है, कितना फल आया हुआ है, कौन से फूल आते हैं, पौधा किस प्रकार से है, यदि कोई रोग प्रतिरोध है या नहीं है। क्योंकि अभी जो समय चल रहा है उसमें काफ़ी किसान भाइयों की एक समस्या आ रही है कि उनकी जो सोयाबीन है अचानक पीली पड़ रही है। तो उसके लिए भी मैंने कई वीडियो बना रखे हैं, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो RVSM 1135 variety आपको कैसी लगी ऑन फील्ड, जो कि मैंने आपको बताई है। यदि आपको ये वैरायटी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें। बाकी ये वीडियो यदि और अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने किसान भाइयों में इस वीडियो को शेयर करें। और बहुत जल्द हम अगले वीडियो में मिलने वाले हैं। उस वीडियो में हम बात करेंगे NRC 142 variety के बारे में कि वो ऑन फील्ड किस प्रकार से लगी हुई है और उसमें कितना फल आया हुआ है। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।